सबस्ट है ह utilizz morning जबनों के अदिन है थैयर से बनाने शुरू को अक्रडihco sourd मैंने लिया है दो अलू जिसको मैंने क्यूब्स में कट कर लिया था नमक पानी एक चंबच नमक अट किया था और इसे बॉल कर लिया था इसे हम मैश करेंगे और इसे मैश करते हुए इसमें हम आड़ करेंगे बटर अराउंड एक से दो चमच सारे लंच को अच्छी तरह से निकाल लेने के बाद इसमें हम आड़ करेंगे मिल्क याने की दूर हमें वांब मिल्क लेना है गरम लेना है 2-3 चमर्च और इसे भी हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे मिल्काड करने से जो आपका जो पटेटो है माश पटेटो काफी सॉप्ट बनेगा यह हमने बहुत ही अच्छे से पोटेटे को माश कर लिया है सारे इंग्रीडियन्स के साथ में यह रेडी है इसे साइड में कर लेते हैं और इसकी ग्वेवी बना लेते हैं एक नॉन्स्टिक पांग में मैं ले रहे हूं अरावं दो चममच बटर और जैसे हमारा बटर मेर्ट होने लगेगा इसमें हम आड करेंगे दो चममच मैदा यानि की अल पॉर्पोस प्लार अच्छे से मिसके और इस सौटे करेंगे पना अचंहाद से ओख लागजंग तरफ नहीं आ जाता जिससे की जो मैदे का सारा कच्छापून है जो खत्म हो जाय लिह हमारा जो मैदा है उसका कलर जोनर वो लाइट गोल्डन की तरफ आने लगा है अब मैं इसमें आड़ करूंगी चिक इन स्टॉक अगर आप वेजटेरियन है तो आप इसमें वेजटेबिल स्टॉक आड़ कर सकते हैं जैसे आप इसमें आड़ करते जाएंगे आप नूटस करेंगे कि जो आपका मैदा है वो एकदम थिक पॉम में आ रहा है धीर धीर आपको आड़ करना हो और साथ में इसमें चलाते रहना है जैसे ही आप देखेंगे कि इस तरी किसे ठिक होने लगा है आप इसमें आप कर देंगे आदा चमज परपाउडर हमारा जो चिकन स्टॉक था उसमें अल्डेडी सॉल्ट हा इसलिए में इसमें और सॉल्ट आज नहीं कर रही हूं यह देखिए जो हमारी ग्रेवी है इसका कलर भी जो है वो ब्राउन की तरफ आने लगा है और इसकी कंसिस्टेंसी जो है वो भी बिल्कुल पॉफेक्ट है जैसे कि हमारे मैश पटेटो में होनी चाहिए इसे फ्लेम से बंद कर लेंगे यह जो हमने हमारा मैश पटेटो बनाया था इसी आइस्क्रीम कुपर की मदद से इसे फिल कर लेंगे कुछ इस तरीके से अब एक बोल में इसे जाल देंगे यह देखें कितना अच्छा सा स्कूप आउ हुआ है अब जो हमने ग्रेवी बनाई है इसे हमने इसके साइट्स में डाल देंगे तो रड़ी है हमारा माच्छ पटेटो विद ग्रेवी ज़रूर ट्राइ करें और मेरे चैनल को लाइक चैनल सब्सक्राइब करेंगा थैक्क्यू बढ़र मच्छ बाइग